पूरे देश की तस्वीर दिखाएंगे ये दिखाएंगे कि अगर आप चुनाओ होते तो पीएम की रेस में कौन कितने से आगे बढ़ता, कौन पीछे छूट जाता और इसलिए ये आँकड़े जो आने वाले हैं बहुत दल्चसप आपके टेलिविजिन स्क्रीन पर लेकिन इससे पहले कि हम आपको आँकड़े दिखाएंगे बता देते हैं कि क्या है मेतोडोलोजी यानि कैसे हमने ये सर्वे किया है पांचसो चाली संसद्यक शित्रों में हम गए 2,16,235 है हमारा सांपल साइज यानि हमने 2,16,235 लोगों से बात की है सर्वे का वक्त 25 अगस्त से लेकर 31 अक्तूबर तक है इससे बड़ा सैंपल साइज नहीं हो सकता है किसी सर्वे का और इस सर्वे के जरी अब हम आपको बताने वाले है कि प्रदानमंत्री की रेस में क्या समझती है जनता लेकिन उससे पहले आपका परचा उनखास मेमानों से करा दे जो हमारे साथ इस चर्चा में आज शामिल होग जब हमने जनता से ये सवाल किया कि PM की रेस में कौन है उनका पसंदीदा चहरा तो देखिए जनता की राय क्या थी मेरे दोनों ही तरफ हाथ नज़र रखिएगा क्योंकि एक तरफ प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी का यांकरा बढ़ रहा है तो दूसी तरफ राहूल गां जता 2,16,235 में से ये कहती है सवे में कि वो चाहते हैं मोदी प्रदानमंत्री बने अब दूसी तरफ का शिकर करते हैं और आपको दिखाते हैं कि राहूल गांदी के लिए कितने लोगों का दिल धड़क रहा है यानि वो राहूल गांदी को PM देखना चाहते है तो 32 का देख रहे हैं ये क्या 2019 की रेस में अभी और भी उपर नीचे हो सकता है ऐसी उमीद पवन खेडा जी करेंगे और सुधान्चु जी कहेंगे कि नहीं हम आगे बढ़ेंगे लेकिन से पहले कि हम इनका इनकी प्रतिक्रिया इस पर ले जल्दी से आपको अन्य आक्रे दिख है ठीक ठाक नजर रखिएगा ये वो बीस फीसदी हैं जो किसी भी तरफ जा सकते हैं 2019 के लिए इस बीस फीसदी पर दोनों को ही रखनी होगी अपनी नजर और असंतुष्ट यानि हम नहीं मानते कि नरेंद्र मोधी ने अच्छा काम किया है ये कहने वाले 30 फीसदी लोग ह जो आपके टेलिविजन स्क्रीन पर इस वक्त दिख रहे हैं आपको तो बड़ी बाते जो इसमें है उसमें नरेंद्र मोधी पूरी रेस को आगे लीड कर रहे हैं अब हम आपको एक एक करके SC, ST, OBC, Muslim, General सारे कैटिगरी के दिखाते हैं ये देखें SC में नरेंद्र मोधी आ आराम महसूस कर रहा होगा सुधान्चु जी का, अब अगली ST, जहां ST में जब हम जाते हैं तो यहां पर भी देखें, यहां 31 पर उप जाता है और यहां 48 पर पहुँच गया है, तो यहां पर 17 फीजदी का माजिन है जो आप देख रहे हैं ST में, अब जल्दी से आपको दि उसे, और अब वो जो शायद कमजोर नब्स है सुधान्चु जी के लिए, हमने जब मुस्लिम मताताओं से पूछा, तब उनमें देखें, हमने अच्छा रेप्रेजेंटेशन हर कैटेगरी का किया है, यहां पर 56 फीजदी अगर राहुल गांधी को चाहते हैं, 16 फीजदी नरेंदर मोधी को प्रधानमंत्री के तौर पर देखना चाहते हैं, मुस्लिम के कैटेगरी में, चलिए, अब अगला आपको जल्दी से दिखा देते हैं, जेनरल, क्योंकि यसी के भरोसे सुधान्चु त्रिवेदी जी की पार्टी सत्ता में फिर से काबिज होना चाहेगी ये क्या पूरी तरफ से उनकी तरफ है? ये देखे ये आंकड़ा आ रहा है और ये पहुँच गया है, 56 पर 56 पर जाकर रुखता है ये बीजेपी के लिए और 25 पीज़दी पर जाकर रुखता है राहूल गांधी के लिए, ये क्या कह रहा है आंकड़ा? मतलब आधा से आप 6 पर सेंट ही जादा है, क्लियर नहीं है लेकिन एक जबर्दस फासला जरूर है दोनों में, तो पीएम पद के लिए मोधी देश की पहली पसंद है, ये इस सवे की बड़ी बात जो इस वक्त नजर आ रही है, अगर आज चनाव हो तो ये हो तस्वीर, मोधी और राहूल के 15 से लेकर 16 पीजदी तक का फर्ख है, लेकिन India Today Group Access My India का सर्वे ये बताता है कि मुस्लिम मदाता में 16 पीजदी अगर मोधी के साथ है तो 56 है राहूल के साथ, ये देखे राहूल को 56 पीजदी मुसलमानों ने पसंद किया है और 16 पीजदी सिर्फ नरेंदर मुले, लेकिन और जेनरल में भी हमने आपको दिखा दिया है, जेनरल में 56 और 25 हैं आकड़ा, पता नहीं वाले भी बड़े दिल्चस्प है, सभी में पता नहीं जो है, वो 19 से लेके 21 पीजदी के बीच है, जो अलग-अलग कास में भीजदी अब चलिए शुरूआत करते हैं सुधान चु जब हम पूरे साड़े चार साल के सबसे बूरे दौर में गुजर रहे थे, पेट्रोल प्राइसेज लगातार आगे थी, जो जातिकत उनमाद इन्होंने क्रियेट किया था, वो सबसे आदा शिखर पे था, सबसे आदा उपर पे था, यानि अगर हम देखें, तो ये अस्थाई रूप से जो एक वितंडावाद क्रियेटिट था, वो सबसे आदा आगे था, अगर उस दौर में भी हम 46 प्रतिशत के उपर खड़े हैं, और ये 34 पे खड़े हैं, तो आप ये समझ लिजे, कि जब रा पेट्रोलियम के प्राइसेज बढ़ गए, अंतराष्टी कारणों से, आज ही देखें समाचार आया है, कि अब इरान जो है, वो हमें इंपोर्ट करने को देने की पर्मिशन दे रहा है, पवन खेडा जी, पेट्रोल की कीमत बढ़ जाए, SCST आक्ट ये ले जाए जब हो, ल देनी ची, वहाँ भी वो मुस्कुराते वे, यूँ खड़े वे दिख रहे होते हैं, उसके बावजूद अगर ये हाल है, तो आप सोची अगले तीन-चार महिने में क्या-क्या होने वाला है, अभी तो सुप्रीम कोट ने एक जहांकी दिखाई है, CBI ने एक और जहांकी द अगर तो उसे वोट देना, यानि इस कदर दुश्मनी है और आप कह रहे हैं, बापयपूत पढ़ा में 16 दुनिया आट अच्छा मैं दूसरी एक और बात कहते हैं, अब दिखिए एक और में बात कहना है, आपने जो एक डिफरेंट डिफरेंट सेक्शन में कहा, चुकि आपने दो ही विकल्प ती है, इसलिए मेरी इस पे आपत्ती है, जो राहूल गांधी जी को 34 दिखाया है, जैसे, भाई बात कहा है, जल्दी सपर बंजी उसके आप कर आप देखा जाता है, यह अगर नाम की आप्शन दे रहे हैं सर्वे में, तो वैसे ही, जब तक सिंबल की बात न करें, तब तक कोई ज्यादा स्पष्ट बात नहीं निकल कर आएगी, इसलिए आप खुश होते रहें, आरे उन प्रदान मंत्री कैंडिडेट कौन है, सिंबल पर वोट पर रहा हुल गांदी की प्रोजेक्शन से सब्डर लगता है आपको, सिधा सवाल है, हम तो बिल्कुल चाहते हैं रहुल गांदी बने, इसमें क्या दिक्कत की बात आप प्रोजेक्ट करेंगें, क्यों नहीं करें, क प्रोजेक्शन से सब्सक्राइब करेंगे, इनकी तरह थोड़े हैं कि अडवानी जी को धोखा दे दिया, मुडी मनोर जोशी को धोखा दे दिया, क्या रहुल गांदी का चांस है इन आकड़ों को मुदा, अभी ये आकड़े जो है, एक तो नेता के लिए भी जादा है, ल सब्सक्राइब मुसल्मानों के, तो एक तरह से सेग्मेंटेड बैकिंग है, लेकिन महतपूर्ण बात ये भी है कि जो एक तीसरा अन्य का धड़ा है, वो कम नहीं है, वो 19-20 के करीब है, मतलब 1-4 के करीब वो अगर है, तो अगर क्राइस आती है और नरेंदर मोदी जी से ये जनाधार खिसकता है, तो वो जनाधार जरूरी नहीं कि कॉंग्रेस के पल्ले पड़े, 19-20 एक बड़ा आकड़ा है, और अगर स्लाइड होता है, तो हम बता नहीं सकते कि उसका दिशा निर्देश्य वो किस तरफ होगा, ये पता नहीं है, अगर स्लाइड होता है, यही अगर से पेट्रोल के निर्यात की जूट मिलने वाली है, दूसरा आरे वाई, आजी इस ओफ डूइंग बिजनस में भारत 17 पैदान पे पहुंच गया है, इसलिए मैं कहरा हूं कि सारी की बाते सही है, इस ओफ डूइंग बिजनस तो है, जा मेहूल भाई को भगा दिया जा संसर्क के कारण अनेक प्रकार के दोश उत्पन में हो जाते हैं, वो दिखाई पढ़ रहा है कि बढ़ बैंगे आकडे के उपर इस तरह की पढ़िए, इनकी ट्विटर हैंडिल करने वाले कैसी बुद्धी से ट्वीट कर रहे हैं, वैसी बुद्धी से अंतरास्ति आकड़ के विरोध करने की हम करते हैं, तो आप हमारे कंदे पर रखो, बंदुक आपका स्वागत है, हमारा कंधा तैयार है, ने आपका कंधा तो पता है किस लायक है भाया, वो तो 44 पर आगया, दिख जाएगा, यह अहंकार आपका, सर्देखें, बेलागाम महंगाई वो आपको कं सरकार आप है, यह तो आपको ग्राइस समझना पड़ेगा, महंगाई के बदले, CVI, RBI तो कंट्रोल कर दिया, दो चीज़े, महंगाई नियंत्रित है, केवल पेट्रोलियम के मुल्यों ब्रदी हो रही थी, उसके लिए प्रयास हो रहा है, आज ही यह निउस है कि अमेरिका इरान से जो हमारा आयाद था, मार्स तक को सारा आयाद करने की पर्मीशन दे रहा है